हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्टॉक बाज़ार पर। तो दोस्तों आज की जो वीडियो होने वाली है ना, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर होने वाली है। क्यों? आपने ये जो इमेज देखी है, इसमें जिनका चेहरा है सभी को पता है, जिनको नहीं पता बता देता हूँ। तो ये अंबानी फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो ये मुकेश अंबानी जी के भाई हैं, ठीक है। तो अभी इन पे क्या चल रहा था, इन पे बुरा समय चल रहा था, सारी कंपनियों के ऊपर डेट था, ठीक है। तो अब इनके लिए एक कमबैक की न्यूज़ आई है। तो अगर आपने आज इनके शेयर्स देखे होंगे तो reliance इंफ्रास्ट्रक्चर 47 परसेंट, सॉरी 20% के Upper Circuit में था। reliance power अगर देखेंगे तो 5% के Upper Circuit में था। reliance होम फाइनेंस देखेंगे तो वो भी 5% के Upper Circuit में था। तो ऐसा क्या हुआ कि इसके, इनके जो शेयर्स हैं वो हमें आज लगातार सारे शेयर जो हैं Upper Circuit में देखने को मिल गए। तो दोस्तों वो क्या न्यूज़ है उसी को हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों जो न्यूज़ है वो ये है कि Anil Ambani जी ने अपनी काफ़ी कंपनियों का जो लोन है उसको पे कर दिया है। तो उन्होंने 3300 करोड़ का डेप्ट यहाँ पे किया है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ किस किस कंपनी के लिए किया है। तो Anil Ambani reliance power settle 3872 crore loan earn zero डेप्ट स्टेटस। तो जो reliance power, जैसे कि एक इनकी यही कंपनी थी, दो तीन कंपनियां जिसमें इनकी थोड़ी स्टेक बच रहा है, बाकियों में तो स्टेक इनका ना बराबर ही है, ठीक है। तो reliance power में इन्होंने 3872 करोड़ का यहाँ लोन जो है पे कर दिया है और इस कंपनी को ज़ीरो डेट स्टेटस का वो भी मिल गया है, ठीक है। तो ये अब कंपनी डेट फ्री हो गई है, ठीक है। और सेकंड आ जाती है कि much needed goods news for Anil Ambani, Reliance infra slashes डेप्ट from 3831 crore to forty four seventy five crore. तो जो एक कंपनी और है इनकी reliance इंफ्रा, reliance इंफ्रा में इन्होंने 3831 करोड़ का लोन यहाँ पे कर दिया है और बचा है सिर्फ 450 करोड़, ठीक है। तो काफ़ी कम अमाउंट बचा है, ये भी अब धीरे धीरे पे कर ही देंगे, ठीक है। तो इसी वजह से अगर आपने देखा जो आज हमें Upper Circuit देखने को मिले इनके शेयर्स में, तो यही रीज़न था जिसकी वजह से आज इनकी जो कंपनियां हैं वो Upper Circuit में थी। तो Reliance infra also confirm that has clearly and clearly fully cleared its funded outstanding dues to key financials. जो की फाइनेंशियल्स है ना, उनको इन्होंने सीधा मतलब पैसे जो हैं वो फाइन दे दिए हैं। जैसे कि कुछ इंस्टीट्यूशन थे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, जैसे कि एल आई सी हो गया, ठीक है, एडलवेस एसेट रिकंस्ट्रक्शन, ठीक है, और आईसीआईसी बैंक हो गया, यहाँ पे यूनियन बैंक हो गया, ठीक है। तो इन सबको इन्होंने यहाँ पे जो है, जो इन्होंने डेट ले रखा था इनसे, इनको पूरी तरीके से पे कर दिया है। और दोस्तों इन्होंने जो डेट पे किया है वो ओटीएस के थ्रू किया, मतलब वन टाइम सेटलमेंट है, वो भी लाइफ इंश्योरेंस को। तो लाइफ इंश्योरेंस को इन्होंने वन टाइम सेटलमेंट किया है, मतलब कि एक ही बार में उनका पूरा का पूरा लोन इन्होंने सेटल कर दिया है, ठीक है। और दूसरा अगर हम देखते हैं तो एनसीडीएस मतलब नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स, तो इस तरीके से इन्होंने कंपनी का जो लोन है वो यहाँ पे क्लियर कर दिया और इनका जो है ना कम बैक हो, हो सकता है, क्योंकि जो इनकी जो मेन तीन कंपनियाँ जैसे एक इंफ्रा की है, एक हाउसिंग फाइनेंस है और एक है reliance power, तो ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रही हैं और इन्हीं कंपनियों के इन्होंने जो है लोन की पेमेंट करवाई है, ठीक है। और अब ये इनका मतलब एक अपडेट और आई है कि reliance इंफ्रा जो है ना वो रियल इस्टेट के बिजनेस में यहाँ घुस सकता है, ठीक है। और जो इनका जो reliance इंफ्रा है ना वो प्लान कर रहा है कि मैन्युफैक्चर करे इलेक्ट्रिक कार्स। तो अब ये दोस्तों एक अच्छी न्यूज़ हो सकती है, तो जिसकी वजह से इसके जो शेयर्स थे आज काफ़ी, अगर आप देखेंगे पाँच परसेंट का Upper Circuit, पाँच परसेंट का, और reliance इंफ्रा में तो बीस परसेंट का Upper Circuit, क्योंकि ये रियल इस्टेट में और इलेक्ट्रिक कार में भी घुसने की सोच रहे हैं। तो दोस्तों यही इसी वजह से जो है अंबानी की, अंबानी मतलब Anil Ambani, मुकेश अंबानी की बात नहीं हो रही है, reliance के जो Anil Ambani है उनके शेयर्स में आज सर्किट देखा गया है। तो यही रीज़न था। Hope you guys like this video and follow for such more content and please subscribe this channel.